नमो नमः। मम नाम Sanjida L P M public स्कूलम सर्वेषां हार्दिकं स्वागतम। प्यारे बच्चों, आज हम सब अपनी पाठ्य पुस्तक संस्कृत रत्नम के कक्षा आठ के द्वितीय पाठ महाज्ञानी अष्टावक्र नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। तो चलिए आज की कक्षा आरंभ करते हैं। देखिए बच्चों, इस पाठ में क्या बताया गया है? महाज्ञानी अष्टावक्र। अष्टावक्र का क्या अर्थ होता है? अष्टा आठ को कहते हैं, आठ अंग टेढ़े, वक्र मतलब टेढ़ा मेढ़ा। शरीर के आठ टेढ़े मेढ़े अंग वाले महाज्ञानी, इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मिथिलायाः नृपः जनकः आसीत्। मिथिला के राजा जनक थे, ठीक है। नृपः मीन्स राजा, जनक नाम है, आसीत था थे थी के लिए प्रयोग करते हैं। मिथिला के राजा जनक थे। सह घोषणां कृतवान यत्, उन्होंने घोषणा किया कि यह कोऽपि माम उपदिशति तस्य अहं सम्मानं करिष्यामि। कोऽपि, कह धन अपि, इसको मिलाकर पढ़ेंगे को अपि। इसमें जो को के बाद एस की तरह से बना हुआ है, इसका मतलब कि इसे हमें देर तक खींच के पढ़ना है। कोपी कोपी कोपी, ठीक है। तो सह घोषणाम, फिर से देखिए, मिथिलायाः नृपः जनकः आसीत्, मिथिला के राजा जनक थे। सह घोषणाम कृतवान यत् यः कोऽपि माम उपदिशति तस्य अहं सम्मानं करिष्यामि। उन्होंने घोषणा किया कि, एक यत का मतलब हुआ किया और यह का मतलब की, दोनों का मतलब की ही होगा, ठीक है। कृतवान मतलब किया, यत की, इसका मतलब की, किया वाला की, और इसके बाद जो यह है इसका की संबंध बताने के लिए है, मतलब जोड़ने के लिए। उन्होंने घोषणा किया कि कोई भी मुझे उपदेश देगा तो मैं उसका सम्मान करूँगा। जनकस्य घोषणां श्रुत्वा संपूर्ण भारतात् विद्वांसः उपदेशं दातुम् आगतवन्तः। जनक की घोषणा को सुनकर, श्रुत्वा मतलब सुनकर, संपूर्ण भारत से विद्वान उपदेश देने के लिए आए। आगवंतः मतलब आए। श्रुत्वा में श्रु धातु से त्वा प्रत्यय है और दातुम दिया है, देखिए दातुम के नीचे भी रेखांकित है, इसका मतलब दातुम में दा धातु से तुमुन प्रत्यय है। और आगवंतः में भी रेखांकित है, आगवंतः में आ उपसर्ग से गम धातु से सत्रि प्रत्यय है, बहुवचन के लिए प्रयोग हुआ है। इसका अर्थ एक बार फिर से देखिए, जनक की घोषणा सुनकर संपूर्ण भारत से विद्वान उपदेश देने के लिए आए। तेषु केचन धन प्राप्त्यर्थमपि आगच्छन्ति, उनमें से कुछ धन प्राप्त के लिए भी आते हैं। इति ज्ञात्वा जनकः पुनः घोषितवान् यत् समुचित ज्ञानस्य उपदेशं कर्तुं यः विद्वान् असमर्थो भविष्यति स दंडनीयोऽपि भविष्यति। उनमें से कुछ धन की प्राप्ति के लिए आते हैं, ठीक है, ऐसा जानकर जनक ने पुनः घोषणा की कि उचित ज्ञान के उपदेश देने में जो विद्वान असमर्थ होगा उसे मैं दंड भी दूंगा। इसको फिर से देखिए, जनक की घोषणा सुनकर संपूर्ण भारत के लोग उपदेश देने के लिए आए, उनमें से कुछ धन प्राप्ति के लिए भी आते हैं। ऐसा जानकर जनक ने पुनः घोषणा की कि उचित ज्ञान के उपदेश देने में जो विद्वान असमर्थ होगा उसे मैं दंड भी दूंगा। अगला है, अनया घोषणया बहवः कारागृहं प्रेषिताः। इस घोषणा से बहुत से लोग कारागृह में भेजे गए। तेषु तत्त्वज्ञस्य अष्टावक्रस्य पिता अपि आसीत्। उनमें से तत्वज्ञानी अष्टावक्र के पिता भी थे। पितरं मोचयितुम् अष्टावक्रः जनकस्य सभां गतवान्।
पिता को छुड़ाने के लिए, मोच इतुम मतलब छुड़ाने के लिए, पितरम पिता को छुड़ाने के लिए अष्टावक्र जनक की सभा में गए। गतवान मतलब गए। फिर से देखिए, इस घोषणा से बहुत से लोग कारागृह में भेजे गए। उनमें से तत्वज्ञानी अष्टावक्र के पिता भी थे। पिता को छुड़ाने के लिए अष्टावक्र जनक की सभा में गए। इसके बाद है अष्टावक्रस्य शरीरस्य अष्टौ अंगानि वक्राणि आसन परम सः महाज्ञानी आसीत्। इसका अर्थ होगा अष्टावक्र के शरीर के आठ अंग टेढ़े थे। ठीक है, अष्टावक्र के शरीर के आठ अंग टेढ़े थे, परंतु वह महाज्ञानी थे। परंतु वह महाज्ञानी थे। जनकस्य सभासदः अष्टावक्रं दृष्ट्वा हसितवन्तः। जनक के सभासद अष्टावक्र को देखकर हंसने लगे। स्वयं जनकोपि हसितवान, स्वयं जनक भी हंसे। अगला है अष्टावक्रः एतेन अपमानेन दुखम न अभूतवान अनुभूतवान। अष्टावक्र इस अपमान से दुखी नहीं हुए, अपितु सोपि हसितवान, बल्कि वह भी हंसने लगे। तम हसंतम दृष्ट्वा राजा जनकः उक्तवान् यत् भवतः हासस्य किं कारणम्। उनको हंसते हुए देखकर राजा जनक ने पूछा कि आपके हंसने का क्या कारण है। अष्टावक्रः एतेन क्या कारण है। तदा अष्टावक्रः अवदत्, तब अष्टावक्र बोला, येन नृपेण ज्ञानस्य उपदेशकाय सम्मानस्य घोषणा कृता अस्ति तस्य सभायां नश्वर शरीरस्य महत्त्वम् अवगम्य हसन्ति जनाः। तब अष्टावक्र बोला, जिस राजा के लिए ज्ञान के उपदेश देने के सम्मान की घोषणा की गई है, उसकी सभा में लोग नश्वर शरीर के महत्व को जानकर हंसते हैं। फिर से देखिए, तब अष्टावक्र बोला, जिस राजा के लिए ज्ञान के उपदेश देने के सम्मान की घोषणा की गई है, उसकी सभा में लोग नश्वर शरीर के महत्व को जानकर हँसते हैं। अत्र ज्ञानस्य महिमानं कः अवगमिष्यति। यहाँ ज्ञान को कौन समझेगा? अगला है, अष्टावक्रस्य वचनं श्रुत्वा सभासदः लज्जिताः अभवन्। अष्टावक्र के वचन को सुनकर सभासद लज्जित हुए। श्रुत्वा मतलब सुनकर सभासद लज्जित हुए। राजा जनकः क्षमा याचनां कृतवान्। राजा जनक ने भी क्षमा याचना किया। सह उपदेशं दातुं प्रार्थितवान्। और उसने उपदेश देने की प्रार्थना की। अष्टावक्र उक्तवान। अष्टावक्र बोले, राजन, हे राजन, विनय एव ज्ञानस्य भूषणमस्ति। यदि भवान् सदुपदेशं श्रोतुम् इच्छति तर्हि मम गुरुदक्षिणा। अष्टावक्र बोले, हे राजन, विनम्रता ही ज्ञान का आभूषण है। यदि आप उपदेश सुनना चाहते हैं तो मेरी गुरु दक्षिणा क्या होगी? इसको फिर से देखिए। यहाँ से अष्टावक्र के वचन को सुनकर सभासद लज्जित हुए। राजा जनक ने भी क्षमा याचना की और उसने उपदेश देने के लिए प्रार्थना किया। अष्टावक्र बोले, हे राजन, विनम्रता ही ज्ञान का आभूषण है। यदि आप उपदेश सुनना चाहते हैं तो मेरी गुरु दक्षिणा क्या होगी? महात्मन, भवान संपूर्णं कोशं गृहीत्वा महाम उपदेशं ददातु इति जनकः उक्तवान्। इसका अर्थ होगा, हे महात्मा, आप संपूर्ण कोष लेकर मुझको उपदेश दें। तदा अष्टावक्र अवदत्। ऐसा जनक ने जब कहा तब अष्टावक्र बोले, क्या बोले?
तब अष्टावक, अष्टावक्र बोले, धन्योस्ति राजन, हे राजन आप धन्य हैं। अन्येषां भागम गुरु दक्षिणा रूपेण दातुमिच्छति, अन्य का भाग गुरु दक्षिणा के रूप में देना चाहते हैं, अर्थात जो आपका है नहीं उसे आप देना चाहते हैं। कोशः तु प्रजानाम अस्ति, कोष तो प्रजा का होता है। तत्र भवतः अधिकारो नास्ति, वहाँ आपका अधिकार नहीं है। अन्ते अष्टावक्रः नृपाय जनकाय शरीरस्य अनित्यता विषये आत्मनः अमरत्व विषये च उपदेशं दत्तवान्। अंत में अष्टावक्र ने राजा जनक के लिए शरीर की अनित्यता के विषय में और आत्मा की अमरता के विषय में उपदेश दिया। चलिए इसे एक बार फिर से पढ़ लीजिए। महात्मन भवान संपूर्ण कोशः गृहीत्वा मह्यम् उपदेशं ददातु इति जनकः उक्तवान्। अंत हाँ, इसमें राजा ने कहा, हे महात्मा, आप संपूर्ण कोष लेकर मुझे उपदेश दें, ऐसा जनक ने कहा। तब अष्टावक्र बोले कि हे राजन, आप धन्य हैं, अन्य का भाग गुरु दक्षिणा के रूप में देना चाहते हैं, अर्थात जो आपका है ही नहीं उसे देना चाहते हैं। कोष तो प्रजा का है, वहाँ आपका अधिकार नहीं है। अंत में अष्टावक्र ने राजा जनक के लिए शरीर की अनित्यता और आत्मा की अमरता के विषय में उपदेश दिया। अंत में अष्टावक्र ने राजा जनक के लिए शरीर की अनित्यता के विषय में और आत्मा की अमरता के विषय में उपदेश दिया। अर्थात उन्होंने कहा कि शरीर तो अनित्य है, मरने के बाद वापस से पंच महाभूतों में मिल जाता है, लेकिन आत्मा अमर होती है, इसलिए इस नश्वर शरीर का कोई महत्व नहीं है। इस प्रकार से इन्होंने राजा को ज्ञान दिया।
तो चलिए अब इसके कुछ कठिन शब्दार्थ को भी हम लोग देख लेते हैं। मिथिलाया मतलब मिथिला का, मिथिला एक जगह का नाम है। माम का अर्थ होता है मुझे, उपदिशति उपदेश देता है, ज्ञात्वा जानकर, इसमें कत्वा प्रत्यय है, तेसु उनमें से, केचन कुछ लोग, यत की अव्यय वाला जोड़ने वाला किसी वाक्य को, घोषणया घोषणा से, पितरम पिता को, मोचितुम मुक्त कराने के लिए, इसमें तुम है तो तुमुन प्रत्यय है, वक्राणी टेढ़ा, अनुभूतवान अनुभव किया, उपदेश काय उपदेशक के लिए, अवगम्य जानकर, जहाँ गम्य की तरह कोई शब्द आए तो इसमें ल्यप प्रत्यय होता है। इसको जब प्रत्यय पढ़ाएंगे तब आप सभी को अच्छे से समझा देंगे। अवगमिष्यति समझेगा, भविष्य काल के लिए प्रयोग किया गया है। विनय एव विनय ही, तरही तो ये भी अव्यय है। कोर्स खजाना, सॉरी कोसम खजाना, महम मुझे, प्रजानामम प्रजा का, भक्तः आपका, अनित्यता विषय नश्वरता के विषय में, आत्मनः आत्मा के। तो बच्चों उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को मेरे द्वारा बताया गया ये पाठ दो क्या है प्रकरण महाज्ञानी अष्टावक्र समझ में आया होगा। आप सब इस वीडियो को बार-बार देखिए, पढ़िए और समझने का प्रयास कीजिए। ठीक है बच्चों, और आप सभी जल्द से जल्द बुक और कॉपी ले लीजिए ताकि आपका पठन पाठन सुचारू रूप से चलता रहे। जो भी वीडियो और नोट्स जाता है उसे देखिए और अपनी फेयर कॉपी में लिखकर कंप्लीट करते रहिए। ठीक है बच्चों, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। धन्यवादः।